तो यार, 2021 के दिसम्बर में Spider-Man No Way Home के बाद हमें Spider-Man की कोई movie announcement सुनने को ही नहीं मिली जबके Marvel ने अपना 2026 तक का schedule पूरा रिप्ट कर दिया है बट इस पूरे schedule में कहीं पर भी कोई भी Spider-Man की movie नहीं है परिशान होनी की बाद भी तुमारे लिए एक बहुत ही खतरना सब्री लेकर आया हूँ मैं एक नहीं, दो, नहीं, तीन, तीन, स्पार्टर में की पोजेट सबसे पहले तो Spider-Man No Way की एक पूरी सीरीज है जो कि Amazon पर आईगी सबसे एक डिटेक्टिव सीरीज होगी Spider-Man की जो कि 1960 में सब्सेट होगी सुनकर तो काफी इंट्रस्टिंग लगा और मैं तो वैसे भी डिटेक्टिव मिस्ट्री का बहुत ही बड़ा फैन हूँ और सेकेंडरी है हमारी मैडम वैब जो कि पूरी के पूरी Spider-Man की उन्यूवर्स से कनेक्टिड होगी क्योंकि मैडम वैब भी होती है जो कि Spider-Man को मल्टिवर्स में ट्रेविल करने में बहुत मतद करती है और ये वाली कुछ पिक्चर्स भी लिख हुई थी जिसके अंदर ये बंदा साफ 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 सा लग रहा है कोई ने कोई Spider-Man का वीरेंट प्ले कर रहा है काफी हाई चैंसे हैं कि सुन तो इसके किसी Spider-Man की वीरेंट जैसा ही लिख रहा है तो हैंस इसके अंदर भी Spider-Man की अपियर होने के काफी हाई चांसे हैं तो है अगर तुम बुलिट रेन के इस बंदे को जानते हो तो ये ही प्ले कर रहा है Kraven the Hunter खेर MCU की तरफ से कोई Official Announcement तो नहीं ही Spider-Man की हावाले से बट सुनी अपने पूरे Spider-Man की युनिवर्स पे काफी जादा फोकस कर रही है बस मुझे डर ये है कि ये हग ना दे मोर अभियस की तरह खेर अगर तुम्हें वीडियो थोड़ी थी पसंद आगे है तो चैनल को सब्स्राइब और वीडियो को लाइक जबर करना चत्तके लिए मिल्दे आगली वीडियो में तिल देन टेक केर